हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का ballast COACHING CLASSES में। ये हम लोग pariksha bodh की एक सीरीज़ दे रहे हैं टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की। hindi medium भी है इसमें और English medium भी है। और इस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स। ये जो हम सीरीज़ दे रहे हैं इसमें अभी हम लोग MCQ कवर करने वाले हैं, उसके बाद में वन वन मार्क्स के सारे क्वेश्चन देखेंगे। तो आपको MCQ पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है क्योंकि याद करने में टाइम ज़्यादा कंज्यूम होता है। हम लोगों ने इसकी वीडियो दे रखी है जिससे आपके आधा घंटा के अंदर अंदर ही सारे MCQ हो जाएंगे। और पढ़ने से ज़्यादा याद हमारे जब होते हैं जब हम इसको सुन लेते हैं, इसीलिए आपको ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देखना और सुनना है। जैसे अलग-अलग टाइम पे अगर आप सुन लोगे, जैसे एक बार आज सुन लिया, फिर तीन चार दिन बाद सुन लिया, फिर तीन चार बार सुन लिया, तो आपको याद हो जाएंगे सारे ऑब्जेक्टिव। जब आप डेली एक्टिविटी करते रहते हो उस टाइम पे आपको इसको क्या करना है, सुन लेना है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा चैप्टर है विद्युत आवेश एवं क्षेत्र, यानी इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। पहले ही क्वेश्चन है इसका हमारा, मूल आवेश का मान कितना होता है। तो जो हमारा मूल आवेश होता है उसका मान होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Second हमारा क्वेश्चन है, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है। तो एक कूलाम आवेश में कितनी होती है, six point two five into ten to the power eighteen. तीसरा हमारा, एक वस्तु पर अस्सी माइक्रो कूलाम ऋण आवेश है, उस पर सामान्य अवस्था में इलेक्ट्रॉन अधिकतम होंगे। तो अगर एक के ऊपर अस्सी माइक्रो कूलाम ऋण आवेश है तो उसके ऊपर हमारे कितने होंगे, five into ten to the power fourteen. Fourth है हमारा, बिंदु आवेश क्यू के कारण आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई होती है। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई हमारी कितनी होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वन अपॉन आर स्क्वायर के, या फिर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है वन अपॉन आर स्क्वायर के। फिफ्थ है, निर्वात की विद्युतशीलता एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है। तो इसका मान होता है eight point eight into ten to the power minus twelve coulomb square per newton और पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा, अ, सिक्स वाला, एक समान विद्युत क्षेत्र ई में किसी द्विध्रुव को क्षेत्र की दिशा से एक सौ अस्सी डिग्री कोण पर घुमा दिया जाए तो कार्य होगा। तो कितना कार्य होगा, W इक्वल टू हो जाएगा टू पी। सातवां क्वेश्चन है, द्विध्रुव आघूर्ण पी वाले द्विध्रुव के कारण इसके केंद्र से दूरी आर पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई की आर पर निर्भरता होती है। तो इसकी निर्भरता हमारी कैसी होती है, तो ई हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन में आर क्यू के, या फिर ई हमारा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर क्यू के। नेक्स्ट है हमारा आठवां क्वेश्चन, आवेशित खोखले गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान होता है। तो विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है, शून्य। नौ नाइन्थ क्वेश्चन है, वायु में स्थित एकांक धन आवेश से निकलने वाला कुल कुल वैद्युत फ्लक्स होता है। तो इसका वैद्युत फ्लक्स कितना होता है, वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम। दसवां है, धातु का परावैद्युतांक होता है। तो धातु का जो हमारा परावैद्युतांक होता है वो होता है अनंत। ग्यारहवां क्वेश्चन है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है। तो इसका मात्रक होता है कूलाम मीटर।
इसके बाद में नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग सेकंड चैप्टर पर। तो सेकंड चैप्टर है हमारा स्थिर विद्युत विभव एवं धारिता। ऐसी और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर सकते हो, और जितना ज़्यादा आप कमेंट करोगे उस हिसाब की आपको बाकी की और भी वीडियो मिलती जाएंगी। अगर कोई सा और सब्जेक्ट छूट रहा है तो आप उसको हमें कमेंट करके बता सकते हो कि इसकी MCQ की वीडियो भी बना दो तो आपको मिल जाएगी बहुत जल्दी। नेक्स्ट सेकंड चैप्टर के क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा विद्युत धारिता का एसआई मात्रक, तो इसका एसआई मात्रक होता है फैराड। सेकंड है समांतर प्लेट संधारित्र की दो प्लेटों के बीच विभवांतर नियत है। जब प्लेटों के बीच वायु के स्थान पर परावैद्युत पदार्थ दिया जाता है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है, तो इसकी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसी हो जाती है? अपरिवर्तित हो जाती है, मतलब बिल्कुल नहीं बदलती। थर्ड है संधारित्र की प्लेटों के बीच वायु के स्थान पर कुचालक माध्यम भरने से उसकी धारिता, तो उसकी धारिता कैसी हो जाती है? बढ़ जाती है। चौथा, समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी बढ़ाने से उसकी धारिता, तो उसकी धारिता क्या हो जाती है? इसमें भी बढ़ती है। पांचवा, दो संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर प्रत्येक संधारित्र पर समान होगा, तो प्रत्येक संधारित्र पर आवेश समान होगा। छठवां क्वेश्चन है हमारा, दो संधारित्रों को समान क्रम में जोड़ने पर प्रत्येक संधारित्र का मान समान होगा, तो ये कैसा होगा? केवल विभव समान होगा। सातवां है समान धारिता के दो संधारित्र पहले समांतर क्रम में तथा फिर श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं, तो दोनों स्थितियों में परिणामी धारिता का अनुपात क्या होता है? तो इसका अनुपात होता है फोर अनुपात वन। आठवां क्वेश्चन है एक गोलीय चालक की धारिता का सूत्र लिखो, तो गोलीय चालक की धारिता सी बराबर होता है four pi epsilon zero R. इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा third question, sorry third chapter. तो थर्ड चैप्टर है हमारा विद्युत धारा यानी करंट इलेक्ट्रिसिटी। इसका पहला क्वेश्चन है हमारा, धातुओं में धारा प्रवाह होती है, तो किसके कारण होती है? धातुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण धारा प्रवाहित होती है। और जो हमारा सॉल्यूशन वाला होता है उसमें हमारी धारा किसके कारण होती है, प्रवाह होती है? आयनों के कारण। ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हमारा सेकंड क्वेश्चन, तो इसका क्या है, एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है, तो एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध उसके पदार्थ पर निर्भर करता है। तीसरा, एक तार को खींचकर उसकी लंबाई दो गुना करने पर उसका प्रतिरोध हो जाता है, तो उसका प्रतिरोध चार गुना हो जाता है। चौथा, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक है, तो जो विशिष्ट प्रतिरोध है उसका मात्रक होता है ओम मीटर। पांचवा, ओमीय प्रतिरोध है, तो ओमीय प्रतिरोध हमारा इसमें से कौन सा है? तांबे का तार। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सिक्स क्वेश्चन, तो सिक्स है ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है, तो ताप बढ़ाने पर केवल अर्धचालक का ही प्रतिरोध घटता है। सातवां हमारा अतिचालक पदार्थ की चालकता होती है, तो अतिचालक पदार्थ की चालकता कैसी होती है? अनंत होती है।
इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा एट्थ क्वेश्चन, दो प्रतिरोधों के श्रेणी संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध में समान होता है। तो जब भी हम दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो इनकी केवल धारा समान होती है। नाइन्थ क्वेश्चन है, विद्युत सेल स्रोत है, तो विद्युत स्रोत हमारा किसके लिए है? तो विद्युत ऊर्जा का स्रोत है। दसवां है, किसी सेल का विद्युत वाहक बल निर्भर करता है, तो ये विद्युत अपघट्य तथा इलेक्ट्रोडों पर। नेक्स्ट है हमारा ग्यारहवां, तीन सेलों को जिनमें से प्रत्येक सेल का विद्युत वाहक बल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, जिसमें एक सेल भूलवश उल्टा हो जाता है तो परिणामी विद्युत वाहक बल तथा आंतरिक प्रतिरोध होगा। तो इसका कैसा होगा? विद्युत वाहक बल होगा ई और आंतरिक प्रतिरोध होगा थ्री। नेक्स्ट है हमारा बारहवां क्वेश्चन, तो बारहवां है, किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध घटाया जा सकता है, तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? उसके इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी बढ़ाकर। तेरहवां क्वेश्चन है हमारा, दो सेल जिनमें विद्युत वाहक बल अनंतरित आंतरिक प्रतिरोध क्रमशः ई वन आर वन तथा ई टू are to है, वे समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं तो इनका तुल्य विद्युत वाहक बल कितना होगा? तो इसका तुल्य विद्युत वाहक बल हमारा कितना आएगा? E one R two plus E two R one upon में R one plus R two. चौदहवां क्वेश्चन है, विभव मापी नापता है, तो विभव नापी हमारा क्या नापता है? सेल का विद्युत वाहक बल नापता है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, शून्य विक्षेपित की स्थिति होती है, तो ये धारा मापी से होकर कोई धारा नहीं बहती है तो फिर शून्य विक्षेपण की स्थिति होती है। नेक्स्ट है हमारा सोलहवां क्वेश्चन, तो सोलहवां क्वेश्चन क्या है? विभव प्रवणता का एसआई मात्रक है, तो जो हमारा विभव प्रवणता है इसका एसआई मात्रक क्या होता है? वोल्ट पर मीटर। सत्रहवां क्वेश्चन है, विभव मापी की सुग्राह्यता अधिकतम होने के लिए, तो विभव मापी की सुग्राह्यता अधिकतम कब होगी? जब इसके तार के सिरों पर विभवांतर कम तथा तार की लंबाई अधिक होनी चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट है अठारहवां, विभव मापी की संतुलित स्थिति में इसका प्रतिरोध होता है, तो इसका प्रतिरोध कैसा होता है? अति उच्च होता है। नेक्स्ट हम लोग चौथे चैप्टर को देखते हैं, तो जो हमारा फोर्थ है वह गतिमान आवेश और चुंबकत्व। ऐसी और भी सब्जेक्ट की वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमें वीडियो का नाम कमेंट करके बता देना किस सब्जेक्ट की चाहिए, तो हम आपको दे देंगे, क्योंकि hindi medium और english medium दोनों की दे रहे हैं। देखते हैं इसका हमारा पहला क्वेश्चन। तो पहला है हमारा, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? तो किसने की थी? ऑर्स्टेड ने। नेक्स्ट है हमारा सेकंड, एक गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, तो एक गतिमान आवेश क्या उत्पन्न करता है? विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र। तीसरा क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक होता है, तो इसकी तीव्रता का हमारा एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन पर एम्पियर मीटर।
नेक्स्ट हमारा फोर्थ, एम्पियर का परिपथीय नियम है। तो एम्पियर का परिपथ नियम क्या होता है? Surface integration B dot del L equal to mu zero I. पांचवा क्वेश्चन है इसका हमारा, धारावाही वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होता है, तो ये कितना होता है? कुंडली के तल के लंबवत होता है। नेक्स्ट है हमारा छठवां क्वेश्चन, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल शून्य होता है जबकि आवेश की गति की दिशा होती है। तो आवेश की गति की दिशा क्या होती है? चुंबकीय क्षेत्र के समांतर। सातवां क्वेश्चन है हमारा, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लटके धारावाही लूप पर लगने वाला बल आघूर्ण अधिकतम होता है जबकि लूप का तल होता है। तो इसका आंसर हमारा क्या आएगा? चुंबकीय क्षेत्र के समांतर। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाते हैं, तो नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ चैप्टर, और फिफ्थ हमारा क्या है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण। वैसे पांचवा चैप्टर हमारा हट गया है तो ये हमारा सिक्स चैप्टर है, पर pariksha bodh में इसका क्या नाम दे करके रखा है? फिफ्थ चैप्टर। तो जो जो चैप्टर हट गए उनको तो हटा दिया गया है, बाकी का जो पीछे के चैप्टर है उनका नाम सीक्वेंस वाइज ही रहने दिया है pariksha bodh में। तो इस बात का आप ध्यान रखना कि पांचवा चैप्टर हट गया है और ये वाला हमारा छठवां चैप्टर है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण हमारा क्या है, इसका पहला क्वेश्चन है चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक, तो इसका एसआई मात्रक क्या होता है? वेबर। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, किसी कुंडली में संबंध चुंबकीय फ्लक्स बदलता जा सकता है, तो किसी कुंडली में संबंध चुंबकीय फ्लक्स बदला जा सकता है, तो कब बदला जा सकता है? जब कुंडली को परिवर्तित चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए, या फिर कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाए, या फिर एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कुंडली का क्षेत्रफल बदला जाए। तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? उपर्युक्त सभी। तीसरा है हमारा, प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात की जाती है, तो ये किससे ज्ञात की जाती है? लेंज लॉ से। चौथा है हमारा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना में ऊर्जा परिवर्तन होता है, तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करते हैं। कब? जब विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना का यूज करते हैं। नेक्स्ट हम पांचवा, किसी कुंडली का स्वप्रेरक निर्भर नहीं करता, तो ये किस पर निर्भर नहीं करता? स्वप्रेरक कुंडली में प्रवाहित धारा पर। छठवां हमारा, दो कुंडलियों के मध्य नर्म लोहे का क्रोड प्रयुक्त करने पर उनके मध्य अन्योन्य प्रेरण, तो अन्योन्य प्रेरण क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। सातवां हमारा, भंवर धाराओं का उपयोग किया जाता है, तो भंवर धाराओं का उपयोग हमारा कहाँ किया जाता है? धारा मापी को रुद्र दोल बनाने में। आठवां, लेंज का नियम आधारित है, तो लेंज का नियम हमारा किस पर आधारित है? ऊर्जा के संरक्षण नियम पर। नवा क्वेश्चन है हमारा, भंवर धाराओं का उपयोग किया जाता है, तो भंवर धाराओं का उपयोग ये तो हम एक बार पढ़ ही चुके हैं, पर ये दूसरी बार यहाँ पे आ गया। तो भंवर धाराओं का उपयोग हमारा कहाँ किया जाता है? धारा मापी को रुद्र दोल बढ़ाने में।
इसके बाद में नेक्स्ट आ जाते हैं हम, तो नेक्स्ट है हमारा सिक्स चैप्टर। तो सिक्स चैप्टर का नाम हमारा क्या है, प्रत्यावर्ती धारा यानी अल्टरनेटिंग करंट। इसका पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो पहले क्वेश्चन है एक पूर्ण चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान होता है, तो इसका औसत मान कितना होता है, शून्य। दूसरा हमारा प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल के शिखर का मान वी ज़ीरो तथा वर्ग माध्य मूल का मान वी आर एम एस में संबंध है, तो इन दोनों में हमारा क्या संबंध है, तो V R M S equal to होता है zero point seven zero seven V zero, या फिर ऐसा भी V R M S equal to होता है हमारा वन अपॉन में रूट टू और ऊपर आएगा हमारा वी ज़ीरो, यानी V R M S equal to V naught या वी ज़ीरो अपॉन में रूट टू। उसके बाद में थर्ड क्वेश्चन है हमारा, एक संधारित्र अपने में से गुजर जाने देता है, तो एक संधारित्र अपने में से केवल एसी को गुजर जाने देता है। नेक्स्ट है हमारा चौथा क्वेश्चन, प्रत्यावर्ती परिपथ में वाटहीन धारा होती है यदि परिपथ में है, तो यदि परिपथ में केवल एल है तो फिर क्या होगा, वाटहीन धारा होगी। पांचवा है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने की युक्ति कहलाती है, तो इसको हम क्या कहते हैं, एसी जनरेटर। छठवां है किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में धारा का शिखर आई जीरो व आभासी मान आई आर एम एस है, तो इनके मध्य संबंध होगा। तो इन दोनों के मध्य हमारा संबंध कैसा होता है, तो ये अभी अभी हमने पढ़ा था कि I R M S equal to क्या होगा, आई जीरो अपॉन में रूट टू हो जाता है। या वी आर एम एस के लिए भी हमारा सेम ही है कि V R M S equal to होता है वी जीरो अपॉन में रूट टू, तो आई जीरो इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, रूट टू आर एम एस। सातवां है प्रत्यावर्ती एल सी आर परिपथ में धारा न्यूनतम होगी जब, तो धारा हमारी न्यूनतम कब होगी, जब X L minus X C maximum होगा। नेक्स्ट है आठवां, शुद्ध धारिता वाले प्रत्यावर्ती परिपथ में औसत शक्ति व्यय होती है, तो औसत शक्ति कितनी व्यय होती है, शून्य होती है। इसके बाद में हम लोग नेक्स्ट आ जाते, तो नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा सेवन्थ, तो सेवन्थ है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यानी विद्युत चुंबकीय तरंगें। तो इसका पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न होती हैं, तो जो हमारी विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं वो हमारी कब उत्पन्न होती हैं, त्वरित आवेश से। दूसरा हमारा विद्युत चुंबकीय किरणें नहीं है, तो विद्युत चुंबकीय किरणें इनमें से कौन सी नहीं है, बीटा रेज नहीं है, यानी बीटा किरणें नहीं है। थर्ड क्वेश्चन है विद्युत चुंबकीय तरंगें के अस्तित्व की प्रायोगिक पुष्टि सर्वप्रथम किसने की थी, तो किसने की थी, हर्ट्ज ने की थी। नेक्स्ट हमारा फोर्थ, निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगों की चाल के लिए सूत्र क्या है, तो इसके लिए हमारा क्या है, C equal to one upon में रूट के अंदर एप्सिलॉन जीरो और म्यू जीरो। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा पांचवा, ओजोन मंडल अवशोषित करता है, तो ओजोन मंडल हमारा क्या अवशोषित करता है, अल्ट्रावायलेट रेज को यानी परावर्तित किरणों को अवशोषित कर लेता है, जिससे कि हम लोग बचे रहते हैं। नेक्स्ट है हमारा छठवां, यदि विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत वेक्टर एक्स दिशा में तथा चुंबकीय वेक्टर वाई दिशा में हो तो उसकी संचरण दिशा क्या होगी, तो उसकी संचरण दिशा हमारी क्या होगी, जेड हो जाएगी।
सातवां क्वेश्चन है हमारा, तरंग सदिश में व्यक्त किया जाता है। तो तरंग सदिश में हमारा व्यक्त कैसे किया जाता है? के इक्वल टू टू पाई अपॉन में लैम्डा, ठीक है। तो तरंग सदिश को हम लोग व्यक्त करते हैं के इक्वल टू टू पाई अपॉन में लैम्डा में। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा एट्थ चैप्टर। तो एट्थ चैप्टर क्या है हमारा? रे ऑप्टिक्स यानी किरण प्रकाश के। वैसे ये एट्थ चैप्टर नहीं हमारा, पर हम लोग जान रहे हैं कि pariksha bodh में हमारा कैसा दिया है, चैप्टर जो हटा दिए हैं उनको पूरी तरह से गायब करके सीक्वेंस को मेंटेन रखा गया, इसलिए ये आगे आ गया। नेक्स्ट है हमारा इसका पहला क्वेश्चन, हीरे की चमक का कारण है। तो हीरे की चमक का कारण क्या है? टी आई आर यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन। सेकंड है हमारा, जब प्रकाश किरण विरल माध्यम से सरल माध्यम में प्रवेश करता है तो निम्न में से किसका मान परिवर्तित नहीं होता? तो किसका मान परिवर्तित नहीं होता? फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति का। नेक्स्ट है, F1 और F2 फोकस दूरी के दो लेंस एक दूसरे के संपर्क में रखे गए हैं, संयुक्त लेंस की फोकस दूरी होगी। तो संयुक्त लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? F एफ इक्वल टू आ जाएगा F1 F2 अपॉन में F1 प्लस F2। चौथा क्वेश्चन है हमारा, एक लेंस की फोकस दूरी किस रंग के लिए न्यूनतम होती है? तो किसके लिए होगी? बैंगनी कलर के लिए। नेक्स्ट है हमारा, अंतरिक्ष यात्री को आसमान कैसा दिखाई देता है? तो ये कैसा दिखाई देता है? काला। छठवां हमारा, प्रकाश का रंग ज्ञात किया जाता है। तो प्रकाश का रंग हमारा किससे ज्ञात किया जाता है? उसकी आवृत्ति से। सातवां हमारा, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्य की फोकस दूरी से कैसी होती है? अधिक होती है। पहला हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है हमारा आठवां क्वेश्चन। तो आठवां हमारा क्या है? खगोलीय दूरदर्शी के अभिदृश्य की फोकस दूरी एफ जीरो तथा नेत्रक का फोकस दूरी एफ ई है, तो सामान्य संयोजक की स्थिति में उनकी आवर्धन क्षमता होगी। तो आवर्धन क्षमता क्या होगी हमारा? एफ ओ अपॉन में एफ ई। एफ ओ मतलब फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट और एफ ई मतलब फोकल लेंथ ऑफ आई, ठीक है, जो आई लेंस है उसकी और ऑब्जेक्ट लेंस है उन दोनों की। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ चैप्टर यानी वेव ऑप्टिक्स यानी तरंग प्रकाश की। आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि आपको और भी ऐसी वीडियो मिलती रहे, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक भी करना। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? तरंगें एक स्थान से दूसरे स्थान तक संचरण करती हैं, तो किसकी वजह से करती हैं? ऊर्जा की वजह से। सेकंड है हमारा, प्रकाश की तरंग की प्रकृति का निर्माण निम्न परिघटना से नहीं मिलता, तो किससे नहीं मिलता? प्रकाश विद्युत प्रभाव से। तीसरा है, प्रकाश के व्यतिकरण में ऊर्जा, तो ऊर्जा क्या होती है? पुनर्वर्तित हो जाती है। नेक्स्ट है हमारा चौथा, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, दिखने लगेगा। चौथा क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी परिघटना प्रकाश तरंगों में होती है किंतु ध्वनि तरंगों में नहीं होती? तो ये अपवर्तन।
पांचवा है हमारा, प्रकाश के दो स्रोतों का कला संबंध कहा जाता है जबकि उनके द्वारा उत्पादित तरंगों के, तो उत्पादित तरंगों के क्या है, तरंग दैर्ध्य समान हो तथा कालांतर नियत हो। छठवां क्वेश्चन है हमारा, किसी बिंदु पर दो तरंगें निम्न समीकरण द्वारा निरूपित की जाती हैं, E one equal to E zero sine omega T, E two equal to E zero sine omega T plus phi. इस बिंदु पर विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न होगा यदि, तो ये विनाशी व्यतिकरण कब उत्पन्न होगा, जब फाई इक्वल टू कितना हो, पाई, क्योंकि जब ये पाई से एक दूसरे को आगे पीछे चलते हैं तभी होता है। नेक्स्ट है हमारा सातवां, यंग्स के द्विस्लिट व्यतिकरण प्रयोग में यदि दोनों स्लिट के बीच की दूरी एक तिहाई कर दी जाती है तो फ्रिंज की चौड़ाई पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो जैसे ही इन दोनों के बीच की दूरी एक तिहाई कर दी जाएगी तो फ्रिंज विड्थ तीन गुना बढ़ जाएगी। आठवां क्वेश्चन है हमारा, यंग के प्रयोग में यदि दोनों स्लिटों के बीच की दूरी आधी तथा स्लिट के पर्दे के बीच की दूरी दोगुनी की जाती है तो फ्रिंज चौड़ाई क्या होगी, तो फ्रिंज चौड़ाई चार गुना बढ़ जाएगी। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ, तो नाइन्थ है, यंग के द्विस्लिट प्रयोग में केंद्रीय फ्रिंज की तीव्रता आई है, एक स्लिट को बंद कर देने पर स्थान पर तीव्रता आई जीरो हो जाती है, तो कौन सा संबंध सत्य है, तो आई इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई जीरो। दसवां है, यदि y equal to mu sine omega T और y two equal to three sine bracket में omega T plus pi by three द्वारा निरूपित दो तरंगें एक बिंदु पर व्यतिकरण करती हैं तो परिणामी तरंग का आयाम होगा लगभग, तो कितना होगा, लगभग छः होगा। इसके बाद में नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, तो इसके बाद में हमारा एलेवेंथ क्वेश्चन, इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेते हैं। तो एलेवेंथ क्वेश्चन है, यंग के द्विस्लिट प्रयोग में दीप्त और अदीप्त फ्रिंज की तीव्रता का अनुपात फोर अनुपात वन है, तो कला संबंधित स्रोत के आयाम का अनुपात कितना होगा, तो इनका अनुपात होगा टू अनुपात वन। नेक्स्ट है बारहवां, प्रकाश का ध्रुवणीय प्रकाश का ध्रुवण सिद्धांत करता है, तो प्रकाश का ध्रुवण सिद्धांत हमारा क्या करता है, तो प्रकाश के अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन, तो थर्टीन हमारा क्या है, व्यतिकरण होता है, तो व्यतिकरण हमारा कब होता है, जब अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों तरंगें में हमारा क्या होता है, व्यतिकरण होता है। जब अनुप्रस्थ तरंगें होंगी या अनुदैर्ध्य दोनों प्रकार की तरंगें होंगी तो भी हमारा क्या हो जाएगा, व्यतिकरण होगा। नेक्स्ट है हमारा टेंथ चैप्टर, विकिरण तथा द्रव के द्वैत प्रकृति, ठीक है, यानी radiation and the dual nature of matters. तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, तो इलेक्ट्रॉन पर हमारा आवेश कैसा होता है, minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. जो हमारा प्रोटॉन होता है उसका आवेश होता है हमारा one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और जो हमारा इलेक्ट्रॉन होता है उसका होता है minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और जो न्यूट्रॉन होता है उसका होता है जीरो कूलाम, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा सेकंड, विभवांतर जीरो वोल्ट से त्वरित इलेक्ट्रॉन द्वारा अर्जित ऊर्जा होती है, तो कितनी होती है? टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। नेक्स्ट हमारा थर्ड क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? सर जे जे थॉम्सन ने। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा चौथा, ऊर्जा ई के फोटोन का संवेग होता है, तो ऊर्जा ई के फोटोन का संवेग कितना होता है? कैपिटल ई अपॉन में सी। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, विभवांतर 150 वोल्ट पर त्वरित इलेक्ट्रॉन से संबंध डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य होगा, तो डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य कितना होगा? वन एंगस्ट्रॉम। छठवां हमारा, एक कण का द्रव्यमान m तथा वेग v है, तो उससे संबंध डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य होगी, तो डी ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य हमारी कितनी होगी? H अपॉन में एम बी। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा, एक स्रोत से ऊर्जा निम्न रूप से निकलती है, तो कैसे निकलती है? एक स्रोत से ऊर्जा फोटोन के फॉर्म में निकलती है। नेक्स्ट है इसके बाद में हमारा इलेवेंथ चैप्टर, और यही हमारा लास्ट चैप्टर है। वैसे तो ये फोर्टीन चैप्टर है, पर बीच बीच में एटम, न्यूक्लियाई और वो फिफ्थ चैप्टर हट जाने की वजह से ये कैसा हो गया, थोड़ा सा आगे आ गया। इलेवेंथ चैप्टर है हमारा अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक पदार्थ युक्तियाँ तथा सरल परिपथ, यानी सेमीकंडक्टर है। तो इसमें हमारा पहला कौन सा है? जर्मेनियम क्रिस्टल में वर्जित ऊर्जा अंतराल होता है, तो जर्मेनियम क्रिस्टल में कितना होता है हमारा? One point one two into ten to the power minus nineteen joule, ठीक है। और ये हमारा जो अभी हम लोग दे रहे हैं ये pariksha bodh के क्वेश्चन है। इस आप question bank भी देख लेना, जो question bank MP board ने रिलीज़ कर दिया है उसकी भी हम लोग एक सीरीज़ निकालेंगे, क्योंकि वो भी सारे क्वेश्चन आईएमपी हैं। अगर आप पूरा question bank देख लेते हो तो, तो आपके पक्का ही अट्ठाईस में से अट्ठाईस मार्क्स हो जाते हैं, उसके सारे क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। पर इस बार के question bank में बहुत क्वेश्चन दिए तो आपको सारे तैयार करने। नेक्स्ट हमारा सेकंड वाला, जर्मेनियम क्रिस्टल पी को टाइप अर्धचालक बनाने के लिए इसमें मिलाई जाने वाली अशुद्धियाँ की संयोजकता होती है, तो कितनी होती है? तीन। नेक्स्ट है पीएन संधि डायोड में अवक्षय परत में होते हैं, तो अवक्षय परत में इसके क्या होते हैं? निश्चित आयन। चौथा हमारा पीएन संधि डायोड में अवक्षय परत की मोटाई होती है, तो अवक्षय परत की मोटाई हमारी कितनी होती है? Ten to the power minus six metre. पांचवा हमारा जेनर डायोड का उपयोग होता है, तो जेनर डायोड का हम लोग उपयोग कहाँ करते हैं? तो ये करते हैं हम लोग वोल्टेज नियंत्रण में। उसके बाद में इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो छठवां क्वेश्चन है हमारा, प्रकाश प्रकाश उत्सर्जन डायोड बनाया जाता है, तो प्रकाश उत्सर्जन डायोड किससे बनाया जाता है? गैलियम आर्सेनाइड से। सातवां फोटोवोल्टिक युक्ति है, तो फोटोवोल्टिक युक्ति कैसी है? Solar cell. नेक्स्ट है सीबी विधा में धारा लाभ अल्फा तथा सीई विधा में धारा लाभ बीटा में संबंध है, तो इन दोनों में हमारा क्या है? बीटा इक्वल टू होता है अल्फा अपॉन में वन माइनस अल्फा।
नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ, नैंड गेट के लिए बूलियन व्यंजक लिखिए। तो नैंड गेट हमारा क्या है, नॉट और एंड गेट से मिलकर के बना हुआ है। तो हमारा जो एंड गेट होता है वो होता है y equal to A dot B, और अगर नॉट लगा दिया जाए तो इसी के ऊपर बार आ जाएगा, यानी नैंड गेट क्या हो जाएगा, y equal to A dot B bar. उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा टेंथ क्वेश्चन, परम शून्य ताप पर जर्मेनियम का टुकड़ा व्यवहार करेगा। तो परम शून्य ताप पर जर्मेनियम का टुकड़ा कैसा व्यवहार करेगा, विद्युत रोधी। उसके बाद में लास्ट हमारा क्वेश्चन है, एन प्रकार के अर्धचालकों में पाए जाते हैं। तो एन प्रकार के अर्धचालकों में क्या पाए जाते हैं, अधिसंख्यक इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। और भी ऐसी वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और शेयर करना, ताकि आपको और भी ऐसे वीडियो मिलते रहें। बाकी का मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.